ने ममता बनर्जी पर यह आरोप लगाया है कि मुंबई में जारी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान राष्ट्रगान का मजाक मजाक उड़ाया गया है और ये मजाक और किसी ने नहीं बल्कि ममता बनर्जी ने उड़ाया है। साथ ही ममता बनर्जी के खिलाफ शिकायत भी दर्ज करवाई गई है इसी मामले में। ये आरोप लगाते हुए बीजेपी नेता अमित मालवीय से लेकर बीजेपी के बड़े से बड़े कद्दावर नेता, या यूं कह लीजिए कि भाजपा का पूरा कुनबा ही ममता बनर्जी को ट्रोल करने के लिए सोशल मीडिया पर एक्टिव हो गया, सक्रिय हो गया और एक के बाद एक धड़ाधड़ ट्वीट करने लग गए। लेकिन इनका मुंह बंद करने के लिए भाजपा के ही नेता, भाजपा से ही सांसद सुब्रमण्यम स्वामी ने ऐसा ट्वीट किया कि पूरी भाजपा में सन्नाटा छा गया। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता दें कि पूरा मामला क्या था। तो ममता बनर्जी ने मुंबई में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो शामिल हुई, जहां उन्होंने राष्ट्रगान की दो पंक्तियां कही और प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म कर दी, जैसा वीडियो में नजर आ रहा है, जो वीडियो शेयर कर रहे हैं भाजपा के नेता। अब यहाँ भाजपा पहला सवाल उठा रही है कि ममता बनर्जी ने पूरा राष्ट्रगान नहीं गाया, आधा ही राष्ट्रगान गाया। इसके बाद दूसरा सवाल ये उठाया जा रहा है कि ममता बनर्जी ने बैठकर राष्ट्रगान गाया, जो कि देश का अपमान है, राष्ट्रगान का अपमान है, उनके नियमों का उल्लंघन है। अब बीजेपी नेता जो 15 सेकंड का वीडियो लगातार शेयर कर रहे हैं दोस्तों, जो क्लिप शेयर किया जा रहा है वो आपको दिखा देते हैं। ये वीडियो आप पहले देख लीजिए, उसके बाद आगे की बात करेंगे। वीडियो देखिए।
So let us say, Jana Gana Mana Adhinayaka Jaya He Bharat Bhagya Vidhata. Punjab Sindhu Gujarat Maratha Dravid Utkal Banga. Jai Maharashtra, Jai Bengal, Jai.
तो इस वीडियो को लेकर सोशल मीडिया पर पूरी भाजपा पार्टी के नेताओं का सैलाब आया हुआ है। एक के बाद एक बीजेपी नेताओं के हैंडल से धड़ाधड़ ट्वीट किए जा रहे हैं दोस्तों कि ममता बनर्जी ने राष्ट्र का अपमान किया है, उनको इसकी सजा मिलनी चाहिए, एक मुख्यमंत्री को इस तरह से राष्ट्रगान का अपमान शोभा नहीं देता है। तमाम तरह के ऐसे ट्वीट्स की संवैधानिक पद पर बैठकर ममता बनर्जी ऐसा नहीं करती हैं। तो ऐसे ट्वीट्स हैं जो हम आपको आगे दिखाएंगे और ये भी दिखाएंगे कि वो ट्वीट किसने किए हैं, क्या किए हैं। लेकिन उससे पहले आपको भाजपा से ही सांसद सुब्रमण्यम स्वामी जी का ट्वीट दिखा देते हैं कि किस तरीके से उन्होंने अपनी ही पार्टी के नेताओं को करारा जवाब दिया है। आपकी स्क्रीन पर देखिए, आपको सुब्रमण्यम स्वामी का ट्वीट दिखा रहे हैं। इस ट्वीट में वो क्या कुछ लिखते हैं आपको पढ़कर बताते हैं। दोस्तों, वो लिखते हैं अपने ट्वीट में कि क्या मोदी पहले के अपने मॉस्को दौरे के दौरान जनगण मन भूल गए? क्या रूस के लोगों को इसके बारे में याद दिलाना पड़ा? क्योंकि कई लोग जानना चाहते हैं कि मैंने कब क्या कहा, तो मैं वही क्यों नहीं करता। अब इस ट्वीट में सुब्रमण्यम स्वामी ने एबीपी न्यूज का एक वीडियो शेयर किया है दोस्तों, एक वीडियो क्लिप शेयर किया है। ये वीडियो क्लिप है 2015 का।
जो आपको हम दिखा देते हैं। ये वीडियो प्रधानमंत्री के 2015 में रूस दौरे का वीडियो है, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी राष्ट्रगान के वक्त सावधान अवस्था में खड़े नहीं थे, बल्कि गार्ड ऑफ ऑनर उस वक्त चल रहा था रूस में, और उस वक्त राष्ट्रगान शुरू रहते हुए भी वो आगे बढ़ गए थे। हम आपको ये वीडियो दिखा देते हैं ताकि आपको पूरा मामला समझ में आ जाए। ये वीडियो देख लीजिए। तो अब जितने बीजेपी नेता ट्विटर अकाउंट पर सक्रिय होकर एकदम फुल फ्लेज फॉर्म में आकर ममता बनर्जी को माफी मांगने की सलाह दे रहे हैं, ये हवाला देते हुए कि वो एक संवैधानिक पद पर बैठी हुई हैं, मुख्यमंत्री हैं और उन्हें इस पद पर बैठकर राष्ट्र को अपमानित करने का काम नहीं करना चाहिए था। क्या ये सभी नेता, क्या ये सभी भारतीय जनता पार्टी के नेता अपनी ही पार्टी के वरिष्ठतम नेता और इस देश के प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी से ये सवाल करेंगे कि रूस में उन्होंने देश को अपमानित क्यों किया था? अब मान लीजिए बीजेपी नेताओं की ये दलील भी हो सकती है, क्योंकि वो तो ये भी कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, तो ये भी कह सकते हैं कि भाई ये तो बड़ी पुरानी बात हो गई है, प्रधानमंत्री जी का ये जो वीडियो है ये तो बड़ा पुराना वीडियो है, इस पर मोदी जी से क्या ही सवाल करेंगे और क्यों सवाल करेंगे। लेकिन तब भी मेरा यही सवाल रहेगा दोस्तों कि मोदी जी के देश को बार-बार अपमानित करने के बावजूद उनसे सवाल क्यों नहीं पूछा जाता? क्योंकि राष्ट्रपति के बाद तो वो देश के सबसे बड़े संवैधानिक पद पर बैठे हैं, प्रधानमंत्री के पद पर बैठे हुए हैं वो। राष्ट्रगान के वक्त सावधान मुद्रा में खड़ा होना अनिवार्य है दोस्तों, वरना देश को, राष्ट्रगान को अपमानित करने के दोषी आप पाए जाएंगे। अब यही गलती ममता बनर्जी की दर्शाई जा रही है, पर प्रधानमंत्री जी से बीजेपी नेताओं के अंदर सवाल पूछने की हिम्मत बिल्कुल नहीं होती है, जबकि प्रधानमंत्री ने भी यही गलती की थी और विपक्षी नेता पर एफआईआर तक दर्ज करवा दी जाती है। देखिए, ये हम बिल्कुल नहीं कह रहे हैं कि ममता बनर्जी ने बैठकर राष्ट्रगान पढ़ा या फिर उनके मुंह से निकला तो उन्होंने राष्ट्रगान के नियमों का उल्लंघन नहीं किया। अगर गलती हुई है तो गलती हुई है, सामने है। पर सवाल यहाँ ये है कि सही गलत की ठेकेदार भारतीय जनता पार्टी के नेता कभी खुद के गिरेबान में झांक कर क्यों नहीं देखते कि उनकी पार्टी के नेता क्या कर चुके हैं या क्या कर रहे हैं इस वक्त, वर्तमान में क्या कर रहे हैं और इतिहास उनका क्या रहा है। अब आपको दिखाते हैं कि किस किस ने क्या कुछ लिखा है दोस्तों, ये भी आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। तो भाजपा नेताओं ने ममता बनर्जी को जो ज्ञान दिया है वो अब आपको दिखाते हैं, उसका नजारा दिखाते हैं। सबसे पहले देखिए, आपको अमित मालवीय का ट्वीट दिखा रहे हैं, IT cell के पूरे अधिकारी हैं ये, तो पूरा इन्हीं के उसमें आता है। ये ट्वीट में लिखते हैं कि राष्ट्रगान हमारी राष्ट्रीय पहचान की सबसे शक्तिशाली अभिव्यक्ति है।
सार्वजनिक पदों पर बैठे लोग कम से कम इसका अपमान ना करें। ये बंगाल के मुख्यमंत्री द्वारा गाए गए राष्ट्रगान का विकृत संस्करण है। क्या भारत के विपक्ष में इतना भी गर्व और देशभक्ति नहीं है? इनके बाद बीजेपी के ही पश्चिम बंगाल प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सुकांत मजुमदार ने ट्वीट किया कि संवैधानिक पद पर बैठी मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने मुंबई में एक सभा में राष्ट्रगान का अपमान किया। क्या वो राष्ट्रगान से जुड़ा शिष्टाचार नहीं जानती? या वो जानबूझकर राष्ट्रगान का अपमान कर रही थी? इनके बाद महाराष्ट्र बीजेपी नेता प्रतीक करपे हैं, जिन्होंने ट्वीट किया, वो लिखते हैं कि क्या ये राष्ट्रगान का अपमान नहीं है? जब ममता बनर्जी ने बैठकर राष्ट्रगान शुरू किया तो वहाँ मौजूद तथाकथित बुद्धिजीवी लोग क्या कर रहे थे? इतना ही नहीं, वो आगे बोलती गई और फिर बीच में ही चुप हो गई। प्रतीक करपे के बाद बीजेपी युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष तेजस्वी सूर्या हैं, जो आपको बैंगलोर की बीजेपी राजनीति में बड़े नज़र आते होंगे। बैंगलोर से बीजेपी नेता हैं, वो ट्वीट करते हैं कि हमारी ऐसी मुख्यमंत्री हैं जो राष्ट्रगान का सम्मान नहीं कर पाई। विपक्षी दलों से भारत और उसके मूल्यों के सम्मान की अपेक्षा करना आजकल बहुत बड़ी बात हो गई है। एक संवैधानिक अधिकार रखने वाले व्यक्ति का ऐसा दुखद व्यवहार शर्मनाक और निंदनीय है। तो इस तरीके से दोस्तों सोशल मीडिया पर बीजेपी नेताओं के ट्वीट्स की बहार आई हुई है। वहीं बीजेपी सांसद सुब्रमण्यम स्वामी ने अपने ही नेताओं को बोलने लायक नहीं छोड़ा है। ये तो बहुत बड़ी बात है। उन्होंने साफ़ तौर पर बता दिया कि भाई दूसरों पर सवाल खड़े करने से पहले जरा अपने वरिष्ठतम नेताओं का इतिहास जान लो, उसके बाद संवैधानिक पद जैसे शब्दों का आप इस्तेमाल करना, क्योंकि आपके मुँह से शोभा नहीं देता है। दोस्तों, आपको मैं याद दिलाना चाहूँगी कि कुछ दिनों पहले ही हाल ही में सुब्रमण्यम स्वामी और ममता बनर्जी दोनों की मुलाकात हुई थी, जहाँ उनसे सवाल पूछा गया कि क्या आप टीएमसी में शामिल होंगे, तो उस पर उन्होंने कहा कि मैं ममता बनर्जी के साथ पहले से ही हूँ, इसलिए मुझे टीएमसी में शामिल होने की ज़रूरत नहीं है, मैं जरूरत नहीं समझता हूँ। अब इस मुलाकात के बाद सुब्रमण्यम स्वामी का अपनी ही पार्टी के खिलाफ जाकर ममता बनर्जी का साथ देना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। काफी संकेत देता है, काफी अटकलें तेज कर देता है, क्योंकि सुब्रमण्यम स्वामी को बेशक मोदी जी की आलोचना करते हुए आपने पाया होगा दोस्तों, कई बार देखा होगा, पर उन्हें कभी इस तरीके से इस लहजे में विपक्ष का समर्थन करते हुए नहीं देखा होगा, वो भी किसी मुख्यमंत्री का। सुब्रमण्यम स्वामी ने ना सिर्फ़ ममता बनर्जी का समर्थन किया है दोस्तों, बल्कि कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा संकेत भी दे दिया है कि 2024 में जो लोकसभा इलेक्शन होने वाले हैं उसमें ममता बनर्जी को प्रधानमंत्री के, के पद के उम्मीदवार के तौर पर वो आंक रहे हैं, देख रहे हैं।